दोस्तों नमस्कार, Kailash vishwakarma यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम विधानसभा में शिक्षा मंत्री ने अतिथि शिक्षक नियमितीकरण पर क्या कहा, पूरी जानकारी हम आपको वीडियो में बताएंगे। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो मित्रों, विधानसभा में प्रश्नकाल के दौरान विधायक जालम सिंह जी ने अतिथि शिक्षकों के नियमितीकरण के संबंध में कुछ प्रश्न किए। उस प्रश्नकाल के दौरान माननीय शिक्षा मंत्री महोदय जी ने क्या कहा, ये पूरी खबर हम आपको दिखाएंगे। तो अतिथि शिक्षक आज कई वर्षों से एक ही स्थान पर हैं और इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि इनके नियमितीकरण के सवाल में संबंध में सवाल पूछे गए। तो नियमितीकरण के संबंध में इन्होंने जालम सिंह पटेल ने कांग्रेस सरकार के वचन पत्र में निजी स्कूल, कॉलेज और अतिथि शिक्षक, अतिथि विद्वान के विषय में जो वचन दिया गया था उस के संबंध में यहाँ पर प्रश्न पूछा और उन्होंने जानना चाहा कि अतिथि शिक्षकों के नियमितीकरण के संबंध में क्या प्रक्रिया है। तो इस पर माननीय शिक्षा मंत्री श्री प्रभुराम चौधरी जी ने यहाँ पर जवाब दिया कि इनके नियमितीकरण की जो प्रक्रिया है वह चल रही है। यह पाँच वर्षों के लिए वचन दिया गया है, तो हम निश्चित ही इनका नियमितीकरण करेंगे। दोस्तों, जानकारी कैसी लगी? नमस्कार।